Hello Learners, this is Sir Faraz from British Academy. कल हम दे कुछ silent alphabets के बारे में बात की थी. आज उसी सीरी उसको आगे बढाते हुए आपके सामने कुछ और तीन हम silent alphabets लेकर आया हैं, जिसके बारे में हम थोड़ी लोगी आपके साथ share करेंगे. जिसमें इन है H, L and U. हम आपको बताएंगे, L काहां silent आता है, U काहां silent होता है, H काहां silent होता है. चलिए बात करते हुँ आगे. silent H, उससे पहले कभी भी, जब हम H देखते हैं, इक means कि हम एक H को नहीं पढ़ता है. हमें कहां से शुरुवात करनी है? उससे. like, honest, honor, और honorable. इसी तरह से जब हम बात करते हैं, हमाने L के, तो L का silent रहेगा, जब कभी भी, L, D, K, F. से पहले आने वाला L हो, तो हमेशा silent हो जाता है. for example, calm, C, A, L, M. लेकिन हम यहां पर L को नहीं पढ़ता है, calm, and could, can की सेकेंद पर मुचीं, C, O, U, L, D, could. to, talk, half, and walk, और इसी तरह से जब हम बात करते हैं, यू के बारे हैं, तो आए इनन लेखते हैं, जब कभी भी जी से ख़र ले यू आजाए, तो आप समय दिए जी का यू को नहीं पढ़ना है, यू के इदम शान्त कर देना है, for example, guard, guitar, and guest, इसी तरह के की और जानतारी के or शेदरी, thank you.